मैं Bhaskar bhardwaj आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। धीरे धीरे ज़िंदगी पटरियों पे आने लगी है और ये बहुत अच्छा संकेत है। आने वाले कुछ दिनों में नीट की परीक्षा हो जाएगी, जेईई मेंस होने वाला है और बहुत जल्दी अतिशीघ्र हमारे कॉलेजेज, स्कूल्स सब ओपन हो जाएंगे, सारी यूनिवर्सिटी खुल जाएंगे और ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन हमें इसमें से कुछ प्रिकॉशंस लेने होंगे, खासकर जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं, for example M B B S student, B D S student, B S C nursing और भी बहुत सारे कोर्सेस हैं। मैं उन स्टूडेंट की बात करना चाहूँगा। अब मैं एक छोटी सी आपको स्टोरी सुनाता हूँ। सूरदास को हर कोई जानता है, मैं जानता हूँ, आप जानते हैं और भी बहुत सारे लोग जानते हैं। सूरदास अंधे थे और वो हर दिन मंदिर जाया करते थे। तो वो गिरते पड़ते किसी तरह मंदिर पहुँच जाते थे हर दिन और भगवान का पूजा करते थे और वापस आ जाते थे। एक दिन उनसे एक आदमी ने पूछा कि सूरदास, तुम्हें तो कुछ दिखता नहीं है, फिर तुम गिरते पड़ते मंदिर क्यों आते हो? तुम अपने घर पे ही पूजा कर लिया करो। ये क्वेश्चन उतना अच्छा है या नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन जो इसका आंसर है वो बहुत खूबसूरत है। समझिएगा इस आंसर को। उनका आंसर था, ठीक है मैं अंधा हूँ, लेकिन श्री कृष्ण तो अंधे नहीं हैं। उन्हें तो ये दिखता है ना कि इतने सारे भक्त में एक अंधा सूरदास भी उनका भक्त है। कहने का मतलब ये है मेरा, कोविड से पहले या कोविड के बाद क्या-क्या चेंजेस आएंगे और क्या-क्या प्रिकॉशन हमें लेना होगा। ठीक है, हमारे college के हो सकता है हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा ना हो, हमें जिस जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ college में अवेलेबल ना हो, या फिर हमारे क्लिनिक्स में कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपको लग रहा होगा कि नहीं है या हम एप्लीकेबली नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हम कुछ प्रिकॉशंस तो ले सकते हैं जो छोटी-छोटी प्रिकॉशंस हैं जो कि सिर्फ हमें और आपको लेना है। तो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, जो हम अपने क्लिनिक्स में अक्सर ये गलती करते हैं, मैं खुद फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ, मुझसे भी ये गलतियाँ होती हैं। कोविड से पहले आपकी आदत होगी कि आप जो मास्क यूज़ करते होंगे उस मास्क को निकाल करके अपने एप्रन के पॉकेट में डाल लेना। इसे भूल जाइए। अब अब गलती से भी जो मास्क आप यूज़ कर रहे हैं उसे एप्रन के पॉकेट में ना डालें, उस मास्क को उसके अप्रोप्रिएट जगह पर, मतलब डस्टबिन में डालें। सेकंड, हमारे पॉकेट में फ़ोन होता था हमेशा, चाहे हम क्लिनिक में हो या क्लिनिक के बाहर हो। कोई मैसेज आया और हम क्या करते थे, फ़ोन का फटाफट नोटिफिकेशन ऑन करके ये देख लेते थे कि नोटिफिकेशन किसका है या मैसेज क्या है या टाइम क्या है। इसे आपको छोड़ना होगा, आपको अपना फ़ोन अपने लॉकर में रख के आना होगा, क्योंकि बार-बार जब आप फ़ोन हैबिचुअल हो चुके हैं यूज़ करने के, तो आप बार-बार फ़ोन को निकालेंगे और जैसे ही आप फ़ोन को निकालेंगे तो वहाँ से इन्फेक्शन के चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे।
थर्ड, हम आप सब करते हैं, अपने हॉस्टल से जब निकलते हैं तभी एप्रन डाल लेते हैं और क्लिनिक ख़त्म होने के बाद भी एप्रन पहन के ही हम अपने हॉस्टल्स में आ जाते हैं, मेस में चले जाते हैं, कैंटीन चले जाते हैं। इसे भी हमें छोड़ना होगा। मैं खुद या बहुत सारे बच्चे एप्रन उतारते हैं और उसी बैग में डाल देते हैं जिसमें उनके बुक्स होते हैं, नोटबुक्स होते हैं। अब आपको एक कैरी करना होगा, कैरी बैग, जिसमें अपने एप्रन को आप डालें और इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप एप्रन पहन के हॉस्टल से ना जाएं या फिर क्लिनिक्स ख़त्म होने के बाद उसी एप्रन को पहन के वो हॉस्टल वापस ना आए। आप क्लिनिक्स में उसको उतारें, ख़त्म होने के बाद एक प्रॉपर बैग में डालें, वापस आएँ और उसे वॉशरूम में डाल दें साफ़ होने के लिए। चौथी बात, जब हम लोग क्लिनिक से वापस आएंगे तो हमें एक प्रॉपर बाथ लेनी होगी, क्योंकि हो सकता है बाय चांस किसी वजह से इन्फेक्शन हमारे साथ आ जाए तो प्रॉब्लम हो सकती है। और पांचवी बात, हम जो भी पेशेंट करेंगे क्वालिटी करेंगे, क्वांटिटी नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल, मेरे college में बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि नियरली इंडो में अगर उनकी पोस्टिंग है तो हंड्रेड कैविटी बना देते हैं। तो आप ज़रा सोच के देखिए, एक महीने में हंड्रेड कैविटी बनाया तो although nearly nearly class two cavity उन्होंने दो या तीन पर डे बनाया होगा ऑन एन एवरेज, मतलब बहुत जल्दी काम कर रहे थे। अब आपको अपने ऊपर प्रिकॉशन लानी होगी, सारे प्रोटोकॉल फॉलो करने होंगे और फिर काम करना होगा। तो मतलब हम एक दो ही पेशेंट करें कोई बात नहीं है, लेकिन अच्छे से करें, आराम से करें और सारे प्रोटोकॉल फॉलो करें। पीपीई किट ज़रूर पहनें, बिना पीपीई किट पहने कोई भी पेशेंट ना करें। नमस्कार।